श्री गुरुभ्यो नमः। भवतां भवतीनाञ्च संस्कृतकक्षायां पुनरेकवारं स्वागतम्। अद्य वयं सुभाषितानि अस्य पाठस्य अवशिष्टानि पद्यानि पठामः। इन दोनों पद्यों को हमने पढ़ा था और इनके अर्थों को भी समझा था। आज हम इसके आगे के जो पद्य हैं उन्हें पढ़ते हैं। लुब्धस्य नश्यति यशः पिशुनस्य मैत्री, नष्टक्रियस्य कुलमर्थपरस्य धर्मः, विद्याफलं व्यसनिनः कृपणस्य सौख्यं राज्यं प्रमत्त सचिवस्य नराधिपस्य। इस श्लोक के अन्वय को हम देखेंगे। लुब्धस्य नश्यति यशः पिशुनस्य मैत्री। जब इसको हम एक क्रम में रखेंगे, व्यवस्थित करेंगे तो क्या होगा? लुब्धस्य यशः नश्यति, अर्थात लुब्धस्य लोभयुक्तस्य, जो लोभी पुरुष है तस्य यशः नश्यति, उसका जो यश है वह नष्ट होता है। अब यहाँ पर नश्यति यह क्रियापद है और नश्यति क्रियापद का हमें बार-बार आवृत्ति करके कई जगह अन्वय करना होगा। पिशुनस्य मैत्री नश्यति, नष्टक्रियस्य कुलम नश्यति, अर्थपरस्य धर्मः नश्यति, व्यसनिनः विद्याफलं नश्यति, कृपणस्य सौख्यं नश्यति, प्रमत्त सचिवस्य नराधिपस्य राज्यं नश्यति। अब अन्वय के आधार पे हम एक एक पद का अर्थ देखते हैं, उसके बाद इसका पूरा भावार्थ समझ जाएंगे। सबसे पहले कहा गया लुब्धस्य यशः नश्यति, अर्थात लोभी पुरुष जो होता है उस लोभी पुरुष का यशः नश्यति, अर्थात यश कीर्ति जो होती है वह नष्ट हो जाती है। जो लोभ करने वाले लोग होते हैं और लोभ करके किसी कार्य में प्रवृत्त होते हैं, तो निश्चित है कि उनकी कीर्ति, उनका यश कालांतर में नष्ट हो जाता है। अगली पंक्ति में कहते हैं, पिशुनस्य मैत्री नश्यति। जो पिशुन व्यक्ति होता है, पिशुन का तात्पर्य क्या है? छिद्रान्वेषी, अथवा जो दूसरे के दोषों को दूसरे के कान में जाके कहता है, और ऐसी क्रिया करने वाला जो व्यक्ति होगा उसकी मैत्री नष्ट होती है, अर्थात मित्रता स्थायी नहीं रहती। तीसरी पंक्ति, तीसरा पद्य हम देखते हैं, नष्टक्रियस्य कुलम नश्यति, नष्टा क्रिया यस्य सः नष्टक्रियः तस्य नष्टक्रियस्य, अर्थात जिसकी क्रियाएं नष्ट हो गई हैं, जो आलस्य से युक्त है। चौथा जो वाक्य है उसमें कहा गया अर्थपरस्य धर्मः नश्यति। अर्थपरस्य अर्थात अर्थ के लिए जो निरत है, अर्थ के प्राप्ति में ही जो अपना जीवन लगा रखा है, केवल जीवन का एक उद्देश्य बचा, वह उद्देश्य क्या है? हम येन केन प्रकारेण केवल पैसा कमाएं। तो अर्थपरस्य पुरुषस्य, अर्थ के लिए केवल दौड़ने वाले जो पुरुष होंगे उनके अपने नित्य नैमित्तिक कर्म दूर हो जाते हैं। वो व्यक्ति धर्म अधर्म के विवेक से शून्य हो जाता है। तो अर्थपरस्य पुरुषस्य धर्मः नश्यति, उससे धर्म दूर हो जाता है, वह धर्म अपने जीवन में नहीं रख पाता। इसलिए हमें केवल अर्थ की तरफ नहीं भागना चाहिए। अगले वाक्य में कहते हैं विद्या फलम व्यसनिनः। जो व्यसनी लोग होते हैं, व्यसनी का तात्पर्य क्या है? व्यसनी का तात्पर्य है दुर्गुणों से आच्छादित हो जाना। कुछ ऐसे दुर्गुण हैं जिन दुर्गुणों से हम अगर लिप्त हो जाएं तो फिर विद्या रूपी फल हमें नहीं मिल सकता। जैसे एक और सुभाषित है, काव्यशास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमताम व्यसनेन च मूर्खाणाम निद्रया कलहेन वा। तो वहां पर व्यसन का अर्थ क्या लिया गया? जैसे अत्यधिक सोना, आवश्यकता से ज़्यादा अगर हम निद्रा लेते हैं, परस्पर कलह करते हैं, एक दूसरे से झगड़ा में लगे रहते हैं, बहुत ज़्यादा समय तक खेलने में ही लगे रहते हैं, पढ़ाई का ध्यान नहीं रह गया, या सामाजिक जो दुर्व्यसन है जिसको समाज स्वीकार नहीं करता है, ऐसे जो दुर्व्यसन हैं उन दुर्व्यसनों में अगर लग जाते हैं तो क्या होगा? तो कहते हैं विद्या फलम नश्यति। विद्यारूपी जो फल है वो फल नष्ट हो जाता है। विद्यारूपी फल फिर उसे नहीं मिलता, उससे वह दूर हो जाता है। तो व्यसनिनः विद्याफलम नश्यति। अगली पंक्ति में कहते हैं कृपणस्य सौख्यम। जो कृपण व्यक्ति है, कृपण अर्थात अत्यधिक कंजूस जो है, अर्थात आवश्यकता पड़ने पर भी अर्थ को न खर्च करके, अपने उपयोग में न ला करके संचय करने में लगे हैं, उनका सौख्य। सौख्य का तात्पर्य जो सुख सुविधाएँ हैं, जो उनकी आवश्यकताएँ हैं, वो नष्ट हो जाती हैं, वो नहीं कर पाते। उदाहरण के लिए अगर हम देखें, हमें अभी पढ़ने की आवश्यकता है, हमें पुस्तकें चाहिए और हम ना लें तो क्या होगा? इसी तरह हमें अच्छे वस्त्र पहनने की आवश्यकता है और हम ना लें तो क्या होगा? ऐसे ही बहुत सारे दृष्टांत हैं जो हमें आवश्यक पदार्थ हैं, उन आवश्यक पदार्थ को हम अगर अपने प्रयोग के लिए लेते हैं तब तो ठीक है, और अगर नहीं लेते तो फिर हमारा जो सौख्य है, वो जो सुख है, वो नष्ट होगा, वो रह नहीं पाएगा। और अंतिम पंक्ति में कहते हैं प्रमत्त सचिवस्य नराधिपस्य राज्यम नश्यति। जो प्रमत्त सचिव है, प्रमत्त, प्रमत्त का तात्पर्य है जो सद असद विवेक शून्य है, अपने भावनाओं में या बातों में ही मग्न रहने वाला है, जो मन में आता है सद असद का सही गलत का विचार किए बिना करने में लग जाता है, ऐसा व्यक्ति प्रमत्त कहा जाता है।
एक दृष्टि से देखा जाए तो मनमानी जिसे हम कहते हैं, या मनमानी के अलावा भी अगर कहें तो एक प्रकार से वह व्यक्ति जो विमूढ़ हो गया है, मोहग्रस्त है, सोच नहीं पा रहा क्या करना चाहिए और मन में जो आया कर गए, ऐसा। तो प्रमत्त सचिव वाला जो ढीठ सचिव है, स्वेच्छाचारी जो है, सबका विचार लिए बिना कार्य करने वाला जो सचिव होता है, मंत्री होता, सचिव का तात्पर्य है मंत्री, ऐसा प्रमत्त सचिवस्य नराधिपस्य, नराधिपः अर्थात राजा, नराधिपः राजा, तस्य नराधिपस्य, ऐसा जो राजा होगा, जिस राजा का मंत्री स्वेच्छाचारी, मनमानी, ढीठ, या यूं कहें कि सद असद विवेक शून्य जो होगा, उसका राज्यम नश्यति, उसका राज्य नष्ट हो जाता है, ज़्यादा समय तक उसका राज्य रह नहीं पाता। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि एक एक पदों का अर्थ जब आ जाता है तो कितना अच्छा भावार्थ आता है। इससे हमें जीवन में शिक्षा मिलती है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, हमें श्रेष्ठ बनने के लिए किन गुणों को रखना चाहिए, ये इस श्लोक के द्वारा, इस पद्य के द्वारा स्पष्ट रूप से व्यक्त किया गया है। अगले श्लोक को हम देखते हैं। पीत्वा रसं तु कटुकं मधुरं समानं माधुर्यमेव जनयेन् मधुमक्षिकासौ सन्तस्तथैव समसज्जन दुर्जनानां श्रुत्वा वचः मधुरसूक्तरसं सृजन्ति। इस श्लोक का भी हम अन्वय देखें और पदच्छेद करते हुए अन्वय को पढ़ेंगे, उसके बाद इसके अर्थ पर विचार करते हैं। अन्वय में सबसे पहले असौ आएगा। दूसरी पंक्ति के अंतिम पद्य में हम देख रहे हैं मधुमक्षिकासौ या जनयेन मधुमक्षिकासौ, तो असौ पद सबसे पहले आएगा। असौ मधुमक्षिका कटुकम मधुरम रसम पीत्वा समानम तु माधुर्यमेव जनयेत्।
तथैव सन्तः समसज्जन दुर्जनानां वचः श्रुत्वा मधुरसूक्तरसं सृजन्ति। अब हम संधि विच्छेद पूर्वक इस पद को देखने के पश्चात एक एक पद्य का, एक एक पद का अर्थ देखते हैं। असौ मधुमक्षिका। मधुमक्षिका पद का अर्थ होता है मधुमक्खी। असौ मधुमक्षिका अर्थात यह मधुमक्खी। संकेत करके बताते हैं कि ये जो मधुमक्खी है यह किस प्रकार का वर्ताव करती है, इसका व्यवहार जीवन में कैसा है, इससे हम क्या सीख सकते हैं। अगर हम मधुमक्खी में रहने वाला जो गुण है उस गुण की विशेषता को अपने जीवन में ले आते हैं तो किस प्रकार से हम एक श्रेष्ठ मानव बन सकते हैं, इस पद्य के द्वारा यही दर्शाया गया है। उस श्रेष्ठ गुण को इसमें इंगित किया गया कि वह श्रेष्ठ गुण क्या है। तो हम देखते हैं, असौ मधुमक्षिका कटुकम मधुरम रसम पीत्वा। जो मधुमक्खी होती है, कटुकम अर्थात कड़वा, मधुरम अर्थात मीठा मधुर, रसम पीत्वा, जो मधुमक्खी अलग अलग पुष्पों में जाया करती है और जा कर के वहाँ से रसों का संचय करती है और रसों का संचय करके एक जगह ले जाकर जब रखती है तो वो मधु का छत्ता तैयार होता है। अब यहाँ पर विचार करने वाली बात यह है कि वह केवल मधुर पुष्पों पर नहीं जाती, कटुक पुष्पों पर भी जाती है। ऐसे पुष्पों पर भी वो जाती है जिन पुष्पों में कटु रस होता है। जिस प्रकार से गाय का उदाहरण लेते हैं, जब गाय जंगल में जाती है तो अलग-अलग तरह की घास खाती है, चाहे कड़वा अथवा मीठा, बहुत गुणकारी या सामान्य गुणकारी, अलग-अलग तरह की घास को खाती है। कभी लाल घास खाती है, कभी सफेद हरी घास खाती है, कभी सफ़ेद, अलग-अलग तरह की। लेकिन दूध जो होता है वह सदा गुणकारी ही होता है। दूध कभी हरा नहीं निकलता, कभी पीला भूसा की तरह दूध नहीं निकलता। वह हर समय एक गुण वाला होता है और श्वेत वर्ण वाला ही होता है। इसी तरह जो मधुमक्खी होती है वह अलग अलग पुष्पों से उसके रस का संचय करती है और ले जा करके एक जगह इकट्ठा करती है। उस मधु में पुष्पगत जो गुण होते हैं वो नहीं रहते, अपितु एक विशिष्ट गुण आ जाता है। तो पहली पंक्ति को हम देख रहे हैं, असौ मधुमक्षिका कटुकम मधुरम च रसम पीत्वा तु समानम माधुर्यम एव जनयेत। जो मधुमक्खी है वह मधुर और कटुक दोनों प्रकार के रस को पी करके एक समान, जब वह मधु इकट्ठा करती है तो एक समान दोनों प्रकार का रस पीने के बाद भी एक समान ही माधुर्य गुण की जनिका होती है। माधुर्य गुण युक्त मधु को वह उत्पन्न करती है। ठीक इसी प्रकार हमारे आप और इस समाज में रहने वाले जो लोग हैं वो भी ऐसा करते हैं। जो सज्जन होते हैं वो ऐसा करते हैं। कैसे? अगली पंक्ति में हम देखते हैं, तथैव संतः। संतः का तात्पर्य है साधु पुरुषाः, सज्जन लोग, जो अच्छे गुणों से युक्त लोग हैं, उन्हें हम यहाँ संत पद से कहा गया है। ऐसे संत लोग जो हैं वो क्या करते हैं? कहा सम सज्जन दुर्जनानाम वचः श्रुत्वा मधुर सूक्त रसम सृजन्ति। वह समाज में सज्जन और दुर्जन दोनों ही प्रकार के लोगों की वाणी को सुनते हैं। हम भी समाज में देखते हैं, समाचार पत्र पढ़ते हैं, बहुत सारी अच्छी बातें निकलती हैं, लिखी रहती हैं, आज ऐसा हुआ, आज ऐसा हुआ, और बहुत सारी नकारात्मक भाव से युक्त बातें होती हैं। तो जो सज्जन पुरुष होते हैं वो दोनों में समान होते हैं, दोनों को अच्छा करने का प्रयास करते हैं। जो उसमें गलत भी आया है उस गलतियों को दूर कैसे किया जाए इस पक्ष पर विचार करते हैं, उन्हें अच्छा कैसे किया जाए, हम समाज के दोषों को दूर करके उन्नत कैसे कर सकते हैं, इस पर विचार करते हैं। तो सम सज्जन दुर्जनानाम वचः श्रुत्वा, सज्जन और दुर्जन दोनों के वचनों को सुन करके जो साधु पुरुष होते हैं वो क्या करते हैं? तो अगला पद देखते हैं, मधुर सूक्त रसम सृजंती, अर्थात मधुर ही, मधुर का तात्पर्य केवल वाणी मधुर नहीं, अपितु मनसा वाचा कर्मणा तीनों प्रकार से सूक्तम रसम अर्थात मधुर उक्ति, उक्तम सुष्ट उक्तम सूक्तम, जो सुंदर उक्ति है, सुंदर कथन है, वह किसी पर तुरंत झल्ला करके डांटना नहीं शुरू करते, उसे समझाते हैं। कोई व्यक्ति गलती अगर कर रहा है तो वह उसका अज्ञान है, उसे समझ नहीं आ रहा है, इसलिए वो गलत कर रहा है। जैसे हमारे घर में छोटा बच्चा होता है, वो पढ़ता है, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता है कि मैं अच्छा पढ़ूं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ गलतियां होती हैं जिसे वो समझ नहीं पा रहा होता है, उसके नियम नहीं समझ पा रहा होता है, इसलिए उसका प्रोनाउंसिएशन जो होता है वो गलत हो जाता है। तो जो बड़े लोग हैं उनका कर्तव्य क्या है? क्या उसे डांटें या उसे कह दें कि तुम्हें नहीं आता, या कह दें कि नहीं आएगा? ऐसा नहीं है। जो बड़े हैं, जो उसको समझते हैं, उनका कर्तव्य होता है कि बालक जो अच्छा पढ़ रहा है उसे प्रोत्साहित करें, बहुत अच्छा। और जो गलत उच्चारण हो गया, गलत पढ़ रहे हैं या नहीं समझ में आ रहा है, उसको समझाएं। और आप एक बार दो बार समझा देंगे तो अच्छा हो जाएगा। यही है सूक्तम रसम, अर्थात अच्छी वाणी का रस। हम अपनी वाणी से, अपने व्यवहार से ऐसा वातावरण बनाते हैं, ऐसा रस समाज में, अपने परिवार में स्थापित करते हैं, जिसको सुन करके दोष भी दूर होते हैं और हमारे सामने जो व्यक्ति होता है उसका आत्मबल बढ़ता है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है कि मैं इस कार्य को कर सकता हूँ। यह इस श्लोक का तात्पर्य है। संक्षेप में हम कहें तो यही तात्पर्य आएगा कि जो सज्जन लोग होते हैं, जो अच्छे लोग होते हैं, उनकी ये विशेषता होती है कि वह सम बनते हैं, दोष और गुण दोनों में सम बनने का प्रयास करते हैं। जो गुण हैं वो तो हैं ही, और जो दोष हैं उन दोषों को दूर करने का यत्न करके गुणों की उत्पत्ति करने का प्रयास करते हैं। जिस प्रकार से मधुमक्खी अलग-अलग तरह के रसों को इकट्ठा करके भी और एक मधुर रस युक्त मधु का सृजन करती है। उसी तरह हमें भी एक मधुर वातावरण का निर्माण करना चाहिए। एक अपने प्रया परिवार में, अपने पर्यावरण में इस तरह का वातावरण बनाना चाहिए कि सब लोग सकारात्मक हों। अपनी वाणी के द्वारा उनमें इतना आत्मबल देना चाहिए कि वह भी उन्नति को प्राप्त करें, उत्थान को प्राप्त करें। यह शिक्षा हमें यह पद्य देता है। यह पद्य हमें इस कार्य की ओर प्रेरित करता है। इसी तरह हम अगला श्लोक देखते हैं। विहाय पौरुषं यो हि दैवमेवावलम्बते। प्रासादसिंहवत्तस्य मूर्ध्नि तिष्ठन्ति वायसाः। इस श्लोक का हम अन्वय करते हैं। यो हि पौरुषं विहाय दैवम एव अवलंबते तस्य मूर्ध्नि प्रासाद सिंहवत् वायसाः तिष्ठन्ति। अब हम इसका एक एक पद अर्थ के द्वारा जानेंगे कि एक एक पद का अर्थ क्या है। यो ही पौरुषम विहाय, यह कश्चित पुरुषः, कोई भी पौरुष अर्थात यत्न, पुरुषार्थ। पौरुष का तात्पर्य यहाँ पे है हम अपना जो प्रयास करते हैं किसी कार्य को करने के लिए, जो यत्न करते हैं, तत्पौरुषम विहाय, छोड़ करके। अगर हम अपने पौरुष को छोड़ देते हैं, अपने कर्तव्य को छोड़ देते हैं, तो स्थिति क्या होती है, ये इस श्लोक में बताया गया है कि पौरुष कभी नहीं छोड़ना चाहिए, अपने कर्तव्य कर्म को कभी नहीं छोड़ना चाहिए। जो छोड़ता है उसकी गति क्या होती है, यह श्लोक के द्वारा व्यक्त किया जा रहा है। यह ही, यह अर्थात जो, ही का अर्थ निश्चय है, अव्यय है। यो ही पौरुषम विहाय दैवम एव अवलंबते, दैवम अर्थात भाग्यम, एव केवल भाग्य के भरोसे बैठ जाता है। सोच लिया कि भाग्य में होगा तो मिलेगा, ऐसा सोचकर आराम से बैठ गए कि करना कुछ नहीं है। तो अगर हम पौरुष को छोड़ करके, यत्न को छोड़ करके, अपने पुरुषार्थ को छोड़ करके दैवम अवलंबते, हम भी अगर दैव का अवलंबन करने वाले हो जाएंगे, जो ऐसा करता है उसकी गति बताई जा रही है कि जो भाग्य के भरोसे बैठता है और पुरुषार्थ का त्याग कर देता है, उस पुरुष की स्थिति क्या होती है। तो लिखते हैं आगे, तस्य मूर्ध्नि वायसाः तिष्ठन्ति, अर्थात उसके सिर पर वायस अर्थात कौवा, तिष्ठन्ति अर्थात बैठ जाते हैं। तो ऐसा तो देखते नहीं है हम कि आ, कोई कुछ काम नहीं कर रहा है तो उसके सिर पे आके कौवा बैठ जाए, ऐसा होता नहीं है। इससे व्यंग अर्थ आ रहा है। तात्पर्य क्या है वो हमें समझना होगा। तात्पर्य इसका यही है कि इतना निष्क्रिय हो गया, इतना आलसी हो गया। हम एक छोटा सा कथानक देखते हैं ना, दो आलसी थे, एक जामुन वृक्ष के नीचे पड़े हुए थे, ऊपर से जामुन गिरा तो एक कहता है कि भाई जामुन गिरा है, तो कहा हाँ गिरा तो है, खाना कैसे है? कहा कोई इधर से निकलता है तो उससे बोलेंगे कि उठाकर हमारे मुंह में डाल दे। सोचिए कितनी आलस्य की उत्कट सीमा है। ऐसा जो व्यक्ति होगा उसके ऊपर तो कौवा बैठेंगे ही। दूसरा इसका तात्पर्य ये आता है कि उसके ऊपर जो काग के सदृश लोग हैं वो भी शासन करते हैं। जो अपने पुरुषार्थ का त्याग कर दिया और अकर्मण्य होकर बैठ गया, उसके ऊपर सबसे क्षुद्र जो पक्षी माना जाता है वो कौवा को मानते हैं। क्यों? क्योंकि उसकी वाणी सबको अच्छी नहीं लगती और वो इधर-उधर कहीं भी कुछ भी खाने में लगा रहता है। इसके कारण जो निकृष्ट से निकृष्ट पक्षी है उसका उदाहरण देते हैं कि अगर कोई व्यक्ति आलसी हो जाता है तो उसके ऊपर इसी तरह कौवे के समान जो निकृष्ट व्यक्ति हैं वो भी मूर्धनि तिष्ठन्ति, अर्थात उसके सिर पर बैठ जाते हैं, उसके ऊपर शासन करना शुरू कर देते हैं। तो अगर हमें तटस्थ होकर के यह सोचना है कि हमारे ऊपर कोई क्षुद्र व्यक्ति शासन न करे, तो अकर्मण्य नहीं होना, अपने कर्म में लगे रहना। दृष्टांत यहाँ पे दिया प्रासाद सिंहवत, जिस प्रकार से बहुत बड़ा विशाल भवन है और उस भवन में सिंह की मूर्ति लगी है, तो सिंह की मूर्ति क्या किसी काम की होती है? क्या उससे कोई डरता है? क्या कभी वह कुछ पुरुषार्थ कर सकता है? अर्थात कुछ नहीं कर सकता। वह विशाल भवन में लगा हुआ जो सिंह है वह सिंह निरर्थक होता है, केवल शोभा के लिए होता है। उसी तरह हम अगर मानव जीवन पाकर भी अपने कर्म में प्रवृत्त नहीं होते हैं, अपने कर्म से विलग हो जाते हैं, तो उसी सिंह की मूर्ति के समान निरर्थक हो जाएंगे। सिंह के समान सादृश्य, उसके समान शक्ति, अन्य पशुओं में नहीं होती। तो सिंह के समान, सिंह सदृश होते हुए भी उस मूर्ति के समान अकर्मण्य हो गए, निरर्थक हो गए, ऐसा तात्पर्य है। इससे हमें प्रेरणा मिलती है कि हमें सदा अपने कर्तव्य पथ पर लगे रहना चाहिए। अगर नहीं लगेंगे तो हमारी गति अच्छी नहीं होगी, कोई दूसरा आकर के हमसे बहुत आ, कम सामर्थ्यवान जो होगा वह भी आकर के आपको रास्ता दिखाना शुरू करेगा और आप गलत रास्ते पर चले जाएंगे। इसलिए हर समय सदा अपने कर्तव्य पथ पर लगे रहना चाहिए। तो इस प्रकार से हमने इन तीन श्लोकों को पढ़ा। इनके श्लोकों के पदों को अलग अलग करके, संधि विच्छेद करके एक एक पद का अर्थ जाना। इसके आगे के जो श्लोक हैं वो हम अगली पंक्ति में पढ़ेंगे, अगले क्रम में उनका अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।